जय स्री राम जय हनमान ओम स्री हनुमंते नमा हनमान जी का असिरवाद सदा आप पर बना रहे हनमान जी के असिरवाद से आपका भग युदे हो जीवन में सुक सम्रिदी सो भग बढ़े आपका कल्यान हो निश्चे प्रेम परतीत ते बिने करें सनमान तेही के कारश सकल संकट से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकट मोचन किरपानिधान जय हन्मान जय जय हन्मान तुलारासिवारों बुद्धवार का दिन 22 सितंबर आसिन माकृष्पच की दूतियाती थी बृधियोग रेप्ती नचत्र बिरस्पति और बुद्ध का प्रभाव सनी की छाया रा भग्य धन लाब का योग तरक्की उनती सम्रिद्धी सुख धन और सवभग्य बुद्ध और बिरस्पति का प्रभाव आपकी जीवन में आपको बहुत कुछ देगा आपको उनती तरक्की सुख धन से पडिपूर्ण करेगा आज ये बिरस्पति और बुद्ध का में इस समय बुद्धे सुर्ज और मंगल के साथ आपकी कुंडली के द्वादस भाव में गोचर कर रहा है साथ ही सुक्रे लग्ण में बैठा है सुक्रे इस समय तुलारासिवारों के लिए उनत्ती का योग बना रहा है आपके रुकेवे काम को आगे बरहा रहा है इस्थिति को बेहतर बना रहा है वही मंगल अनुकूल परिवर्तन आपके जीवन में ला रहा है साथ ही साथ सुर्ज के साथ बुद्ध का गोचर इस समय आपकी कुंडली के द्वादस भाव में है जो बुद्धादित योग बना रहा है जिसके कारण आपके जीवन में विशे सुनत्ती होगी बुद्धादीत योग में भग्य के सितारे चमकते हैं बुद्धादीत योग में जीवन में सफलता और काम्याभी मिलती है ग्रहों का गोचर सुभ है आपके जीवन में लाभ देगा उनती देगा, तरक्की देगा, स्वभग्य धन से आपको परिपुन बनाएगा आज ये सुर्ज और बुद्धे आपकी जीवन में आपको काम्याबी के दरवाजे तक पहुचाएगा जीवन का हर कदम धीरे धीरे आप तरक्की के तरफ आगे बढ़ रहे हैं ये समय आपकी जीवन में बड़ा बदलाव दिन लेकर आया है आप देखते देखते अपनी जीवन में बहुत कुछ अरजित कर लेंगे क्योंकि आज का दिन स्वभग्य और सुख का दिन है क्योंकि बिरस्पती जो इस समय आपकी कुनली के सुखस्थान में सनी के साथ बैठा है आपकी जीवन में अच्छे संभावना को बना रहा है प्रगती उन्नती से मन में खुसियां होगी सफलता की प्राप्ती आपके परिवार में समर्धी लेकर आएगा नौकडी बैपार में समय अच्छा है धीरे धीरे आपको मेहनत का उचित फल मिलेगा आज आप ऐसा महसूस करेंगे कि आज आपके काम भी असानी से पूरे हो रहे हैं आपकी काम की प्रसंसा भी हो रही है आपके जीवन में उस काम से आपको धन भी प्राप्ती होगी आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा आप जीवन में बहुत कुछ पाएंगे धीरे धीरे आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो रहा है इस परिवर्तन को आप महसूस भी करेंगे क्योंकि ग्रहों का गोचर इस समय अनुकूल है कारचेत्र में बहुत जादा लाब होने का योग है जिसके कारण आपके नौकडी और बैपार्ट पर इसका असर परेगा धन प्राप्ती आपको होगी आप धन भी कमाएंगे इज्जत मान मरियादा और अच्छे परिनाम भी पाएंगे ये समय नौकडी बदलनी की अगर आप योजना बना रहे हैं तो ये समय आपके लिए बेहत अनुकूल है आपको जवर्दस सफलता मिलेगी अच्छी नौकडी मिलेगी अच्छा धन मिलेगा अगर आप बैपार करते हैं तो बुद्धा दित योग के कारण आप देखेंगे कि आपके बैपार में कुछ ऐसा परिवर्तन होगा जो आपके जीवन में आपको ज़्यादा मुनाफ़ा देगा अपने दाईतु का आप अपने जिम्यवारी का अच्छे से निर्माहन करेंगे यानि हर काम धीरे धीरे अच्छा से होता चला जाएगा सफलता काम्यावी की खुसिया आपकी जीवन को और सुखी बनाएगा आज उनती के अच्छे उसर मिलेंगे हर तरह का उनती परिवार में जो भी तनाव था परिवार में जो भी अनबन बाधा थी वो भी दूर होगा क्योंकि आज सुक्रे राहू और चंद्रमा की दृष्टी है राहू इस समय आपकी कुंडली के अस्टम भाव में बैठा है और सुक्रे लगने में बैठा है जबकि चंद्रमा आज आपकी कुंडली के छटे भाव में गोचर कर रहा है यानि आपके जीवन में जो भी थोड़ा बहुत तनाव था आपके जीवन में जो भी थोड़ा बहुत कस्ट था रुकावटे थी बाधा था वो सब दूर होगा और आपके जीवन में सुखत परिनाम आपको मिलेगा क्योंकि जोती सास्तर में बुद्धा दितियोग आपके जीवन को सुन्दर बनाता है आज आप किसी भी परकार का लापरवाही ना करें जल्दी वाजी ना करें हर काम को समझ कर करते जाएं तो आज का दिन विशेश तोर पर आपके लिए काफी लापकारी होगा अपने धैर्ज, अपने मेहनत से आप काम करते जाएं तो आपके जीवन में सुन्हरा मौका मिलेगा अच्छे आउसर मिलेंगे कोई बड़ा फैसला लेना परे तो सोच समझ कर आज आप ले ले क्योंकि ऐसा करने से आपके जीवन में लाब का योग बरेगा, सुख का योग बरेगा क्योंकि आज ये विरस्पती और बुद्ध का परभाव है विरस्पती जो सुख अस्थान में सनी के साथ बैठा है और बुद्ध जो द्वादस में मंगल और सुर्ज के साथ बैठा है सनी की छाया है सनी विरस्पती के साथ बैठा है राभू अस्टम भाव में है तो सुक्र लग्न में और चंद्रमा छठे भाव में धन अस्थान में केतू बैठा है धीरे धीरे आपके कदम सफलता के तरफ आगे बढ़ेंगे आप अपने आपको भग्य साली समझेंगे जब आप अपने आपको सफलता और काम्याबी सुक और धन की प्राप्ती के करीब पाएंगे ये समय आपकी जीवन में हर तरफ से आपको सुखी बना रहा है ये समय आपकी जीवन में समरिधी और सुख लेकर आया है जिसके कारण आपकी जीवन में आत्म विश्वास से अपने काम को करते हुए जीवन में उनत्ती तरक्की प्राप्त करना बड़े परिवर्तन जीवन में सुख धन स्वभग्य और परिवार का साथ आपके कार्च की रुकावट खत्म हो रही है आज किसी भी परकार का आपके जीवन में रुकावट नहीं है किसी भी परकार का कश्ट और भिग्न बाध नहीं है इसलिए आज का दिन लाबकारी और सुख सम्रिधी प्राप्त करने वाला समय है आपके घर परिवार में खुसियों की सौगात लेकर बिरस्पती का प्रभाव काफी सुभ रहेगा जिससे आपके बच्चों की तरक्की होगी आपके परिवार में सुख धन बढ़ेगा स्वभग्य सम्रिधी आपके किस्मत के सितारों को बुलंद करेगा आज का दिन आप संतूस्ट रहेंगे अपने जीवन में लाब अरजित करेंगे मन में सुक सुभधा भोगने का योग जो है वो परिपून होगा धन धान से योगत आज का दिन तरक्की के नए रास्तों को खोलेगा आपकी खुसियों को बढ़ाएगा आपके जीवन में अनुकूल परिवर्तन लाएगा कार्ज में सफलता जीवन में सुख धन का लाब रूप और गुन से आप समर्थवान होंगे सुंदर होंगे सुखी होंगे आज आपकी लोग प्रियता बढ़ेगी आपके जी लाब होगा आप रखग्य साली बनेंगे इस्तरीका सुख मिलेगा पुत्र का सुक्ह मिलेगा धंक कमाने की आपकी इच्छा पूरी h agriculture जीनके संगर्ष पर आप विजय प्राप्त करेंगे भग्य साली दिन है आज अपने जीवन में आप अपने आत्म विश्वास से सुख सांती से इच्छी सफलता पाएंगे आगे भरेंगे जीवन में सौभग्य और लाब की स्थिती आपके भग्य की बिर्धी करेगा तो तुलार आसी वारो आज बिर्धी योग है रेप्ती नचत्र है बुद्धवार का दीन है बिरस्पती और बुद्ध का परभाव है उत्तर दिशा की तरब से दीन की सुरुवात ना करें राहु सुक्र चंद्रमा की दृष्टी है आपके लिए लख्की कलर ग्रीन है और सन विर्ष्पती के प्रभाव से आप प्रभावीत होंगे विर्ष्पती जो सुखस्थान में सनी के साथ बैठा है आपकी जीवन में उनती का योग बनाएगा मान सम्मान देगा सुखद इस्थिती आपकी जीवन में आपको आगे बढ़ाएगा चुकि चंद्रमा छठे जीवन में संतुष्थी और आपके काम पूरे होंगे आप समय का लाब उठाएं तो जीवन में आगे बढ़ेंगे उनती और तरक्ती सम्रिद्धी धन से पडिपूर्ण होंगे आज का विजय मुहरत दो बच कर पंद्रमिनर से तीन बच कर तीन मिनर का समय विजय मुहरत में राभू की दृष्टी होगी बुद्ध का प्रभाव होगा सनी की चाया होगी विजय मुहरत में अत्यन सुभ योग बन रहा है जो आपके उद्देश की पूर्टी करेगा जो आपके अंदर एक नई उर्जा का संचार करेगा मिहनत का उत्तम परिनाम मिलेगा जीवन में सकरात्मक बदलाव होंगे कार सिद्धी का योग है सुभ काम को सुभ मुहरत में करते जाएं तो आपके जीवन में लाब और सुख बढ़ेगा आपके जीवन में उनती तरक्की होगी सौभग्य धन से आप अपने आपको भग्य साली महसूस करेंगी आज रात्री आठ बचकर बारा मिनट से एक ग्यारा बचकर अठाइस मिनट का समय जब चंद्रमा और सुक्र की दिष्टी होगी सुक्र जो लगन में बैठा है चंद्रमा जो छटे भाव में गोचर कर रहा है आपके जीवन में सम्रिद्धी का योग बनाएगा परिवार में खुसियों को बढ़ाएगा कार्चेत्र का विस्तार करेगा जीवन साथी के साथ आपके प्रेम बढ़ेंगे सुक बढ़ेगा धन बढ़ेगा अपने कर्मों से आप जीवन में सुक और सम्रिद्धी का भोग करेंगे लाबकारी दिन है भाग्य बदलेगा भाग्य के सितारे बुलंद है आज का राभुकाल दोपार बारा बचकर 14 राभुकाल के दोरान किसी भी सुपकाम का सिरी गनेस ना करें आज बिरस्पती बुद्ध का परभाव है रेप्ती नचत्र है ब्रिदी योग है राहु सुक्रिचंद्रमा की दृष्टी है ऐसे में हनमान जी का दर्सन करें हनमान जी की पूजा करें हनमान जी के आसिरवास से जीवन में संतूस्टी मिलेगी जीवन की परिसानी दूर होगी अनुकूल परिनाम प्राप्थ होगा आपके सारे काम पूरे होगे आपके जीवन में लाब मिलेगा बेहतर इस्थिती आपके भग्य को चमकाएगा आपके जीवन में सुख धन स्वभग्य को बढ़ाएगा स सफलता काम्याबी से आज आपका प्रभाव बढ़ेगा सफलता मिलेगी सुख मिलेगा धन मिलेगा परिवार में उन्नती तरक्की सम्रिध्धी और खुसियों का महौल होगा तो तुला रासी वारू हनमान जी का दर्सन करें हनमान जी की पूजा करें गरहों पे अधारित अप आपकी जीवन में नौकड़ी बैपार अच्छा चलेगा भग्य अच्छा है धन मिलेगा किसमत से आप जीवन में सुख भोगेंगे लाभ का योग है सम्रिध्धी सवभाग आपके भग्य को चमकाएगा तो आज के लिए अतना ही फिर मिलेंगे इसी रासी फलकारज करम में तब तक के लिए मुझे आग्या दें आपका दिन सुभो जय स्री राम जय हन्मान संकर से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकर मोचन के पानिरान जय हन्मान जय जय हन्मान जय स्री राम जय हन्मान